जी हाँ प्यारे श्रोता बंधुओं, ये जो जिकड़ी भजनों का कार्यक्रम नगला कल्याण उज्जैन भरतपुर में किया जा रहा है, द्वितीय दौर जिसके गायक कलाकार हैं प्रहलाद चौधरी पुरा मालोनी रूपास भरतपुर राजस्थान से, ढोलक का साथ निभा रहे हैं दूरदर्शन के कलाकार भाई भजनलाल जी फतेहपुर सीकरी आगरा से, मजीरे की तान आपको सुना रहे हैं हमारे मार साहब भोसिंगा वाले, और यूट्यूब का आगाज कर रहे हैं Pandit Rohitash Dj Sound जनूथर से। आइए देखिए, सायकालीन समय होने को जा रहा है और प्रोग्राम भी अपनी गति की ओर है, तो मैं निवेदन करूंगा ज्यादा समय न लेते हुए केवल पंद्रह मिनट का समय लूंगा और जो भी कुछ कहूं उसे आप बड़े ध्यान से सुने। आ, आ, हर विद्वान ये कहता है कि ये मनुष्य का जीवन जो है वास्तव में बड़ी कठिनाइयों से मिला है। चौरासी लाख योनियों को भोगने के बाद में ये तुझे मानव तन मिला, लेकिन आज का मनुष्य न जाने कितना घमंड, कितना गरूर, कितना अभिमान लिए बैठा है। कवि ने चार लाइन लिखी है, भजनलाल जी क्या बोला है? उधर मिले तू उधर मिले मही पलटो, पलना मिलेट बड़ा सुख पायो, ब्याह भयो त्रिया संग लेट्यो। तू लेटत लेटत नाई अघाय, चीर सागर में चीर सागर में चीर सागर में लेट नहारे को, तू नाम जुबा पे कबहू न लायो। अब लेटत लेटत लेट भयो, बाबा तेरो चिता पे लेटन को दिन आए। देखो ये जो समय चल रहा है, उम्र आपकी धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ रही है, हम सबकी मौत के हम नजदीक पहुंच रहे हैं। लेकिन कवि ने इस मनुष्य को चेतावनी दी है और भजनलाल जी लिख दिया है, क्या कह दिया? तू सोच जरा ओ मत वाले इंसान, एक दिन मिट्टी में मिल जाएगा। तू सोच जरा मत वाले इंसान, मिट्टी में मिल जाएगा। भस्मी तेरी पड़ी रहेगी, अरे भस्मी तेरी पड़ी रहेगी, वो मेहतर कफन उठाएगा। सोच जरा मत वाले इंसान, मिट्टी में मिल जाएगा।
आदमी सब कुछ जान रहा है लेकिन मान कोई काऊ की नायरो है। सब कुछ जानता है लेकिन मानने की कोशिश नहीं कर रहा है। वो तो ये सोच रहा है कि मेरे पास में बड़ी अपार दौलत है, मोए तो मरनो ही ना या दुनिया में, दुनिया में, क्योंकि मुझको तो अमर रहना है ना। मेरे पास दौलत है, दौलत से अपना इलाज कराऊंगा, जाऊंगा नहीं। लेकिन सुन, धन दौलत और माल खजाना नहीं काम तेरे आएगा। ओ धन दौलत और माल खजाना नहीं काम तेरे आएगा। अरे जिस दिन तेरा दम निकलेगा, जिस दिन तेरा दम निकलेगा, हंस अकेला जाएगा। सोच जरा मत वाले इंसान मिट्टी में मिल जाएगा। सोच बहुत अच्छे। और जिस दिन तेरा दम निकलेगा, हंस अकेला जाएगा। जरा मत वाले इंसान मिट्टी में मिल जाएगा। देखिए, प्रसंग वही है जो मैंने आपको दिन में सुनाया था। ध्यान देना, भीम ने द्रौपदी से बोल दिया, पगली एक कंगन नहीं बल्कि एक हजार ला करके दूंगा। ऐसे कंगन की बात कर रही है और तेरी आंखों में आंसू मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। भीम खड़ा हो गया अहंकार में आकर के और अपनी गदा को लेकर के चल दिया उस बियाबान जंगल की ओर जहां अर्जुन को वो कंगन मिला है। ठोके टाल भीम हुंकारे, ये सबरे बन में डोल रहा और है कोई माई को लाल रोक ले जो बिना बात के बोल रहा। घूमत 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 भीम बली फिर बई ताल पे आया और जहां अर्जुन को वो कंगन पायो उसी ताल पर पहुंच गया। विद्वानों, ताल के नजदीक जैसे ही आया है, भीम देख रहा है, वन की शोभा को निहार रहा है और भीम ने उस तालाब के किनारे पर एक अचंबा देखा। और अचंबा क्या था? एक सुंदर स्त्री को देखा है। भैया, वो सुंदर स्त्री को देख करके भीमसेन क्या सोच रहा है भजनलाल?
अरे क्या विधना को लेख भी मरहो, देखन तेरी करी है। एक सुंदर अबला नार भीम की बतालप नजरी। बहुत अच्छा। आ, आ, क्या देखा भीम ने, जरा गौर से सुनना साहब। सोलह श्रृंगार नौ लखा, अरे सोलह श्रृंगार नौ लखा, हार दीप रहे मोती। सोलह श्रृंगार नौ लखा, हार दीप रहे कैसे, जैसे माँ बट बरसे बादल में से बिजली चमके, जैसे माँ बट बरसे अरे बिजली चमके जैसे रे। विद्वानों, भीम ने जैसे उस सुंदर स्त्री को देखा है, विचार करने लगा, सोच में पड़ गया, या तो है ये देवसुता, क्योंकि उसके सोलह श्रृंगार हैं, हीरे मोतियों से जड़ित सोलह श्रृंगार में खड़ी है। सोचने लगा, या तो है ये देवसुता, या काऊ भूप की जाई है, या है कोई परी अप्सरा, या इंद्रलोक से आई है। घूमत घूमत छुपतो छुपतो फिर वो भीम बली निकट नार के आया, और जहां अर्जुन को वो कंगन पाए। थोड़ा नजदीक जा रहा है, उस स्त्री के नजदीक जैसे ही पहुंचा भीमसेन, भीम को कुछ कमियां नजर आ रही हैं। वो देख रहा है कि इसके सोलह श्रृंगार हैं, लेकिन कुछ कमी महसूस हुई। और भैया वो क्या कमी नजर आई? आज भी मानी भीमा ने जैसे ही देखा, आज भीमा ने नजर करी है, क्यों ना की मांग भरी है, आज भीमा ने। आ, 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 लगे मोई गहरो। क्या बोला? भीम ने देखा मांग में सिंदूर नहीं है, लेकिन हाथ की ओर जब निगाह गई तो भीम क्या देख रहा है? अरे में राज लगे मोई गहरो, कंगन एक हाथ में पहरो, कंगन एक हाथ में पहरो। अच्छा में राज लगे मोई गहरो, कंगन एक हाथ में पहरो। भीम ने देखा मांग में सिंदूर नहीं है, मान गया इसके श्रृंगार में कमी है। लेकिन जब हाथ की ओर निगाह गई तो एक हाथ में कंगन है, दूसरे में कंगन नहीं है। जो अर्जुन को कंगन मिला वो भीम के पास है। अर्जुन यानी भीम ने देखा जिस कंगन की मैं तलाश में आया हूं वो कंगन तो मेरे सामने है, मेरा काम, मेरी समस्या सॉल्व हो गई। लेकिन कंगन लग्यो मिलावे, जोट गजब की बन गई है। और देख के भीमा खुशी भयो, फिर भुजा भीम की चल गई है। खुश हो गया भीमसेन। थोड़ा नजदीक और जा रहा है उस सुंदर स्त्री की। जैसे ही भीम को अपनी ओर आते देखा उस सुंदर स्त्री ने, तो वहां से वो भागना प्रारंभ कर देती है। क्यों? सुनिए क्या हुआ है। भीम ने तो विचार किया था कि मेरे अंदर दस हजार हाथियों का बल है, लेकिन देखो अब होने वाला क्या है। अरे नार बादनी भीमा ने भगती देखी ना, नार बादन नार बादन नार बादन भीमा ने भगती देखी नार। क्यों? ताल के पास, कौन सा ताल? जहां अर्जुन को कंगन मिला है। बाताल के पास पहुंच गई है बाला, ताल के पास। बहुत अच्छे। पीछे से भीमसेन दौड़ लगा रहा है, उसके पीछे पीछे। ओ ताल के पास पहुंच गई है बाला। लाओ साहब, अब तो जय तो दस के रह गए, कोई बात ना है, आपका सम्मान है। ताल के पास ओ, आ, क्या ताल के पास पहुंच गई है बाला। अरे मारे हेला मारे हेला, पीछे ते भी मारो है मार, ओ मार हेला, पीछे ते भी मारो है मार। मार। आगे आगे वो सुंदर स्त्री तालाब के किनारे पर पहुंच गई। पीछे से भीमसेन आवाज दे रहा है, ओ सुंदरी सुंदरी, जरा रुक तो सही। लेकिन सज्जनों, तालाब के किनारे पर जाकर के खड़ी हो गई। भीम सोच रहा है, मेरे अंदर तो दस हजार हाथियों का बल है, लेकिन एक सुंदर स्त्री को पकड़ने में मैं नाकाम हो गया। भैया बड़ा विचार कर रहा है वो कुंती का लाला, क्या सोच रहा है? बड़े गौर से देख रहा भजन लाल जी, आ, आज बड़े गौर से देख रहो और वो कुंती को लाला, अरे भीम बली, आज भीम बली को देख ताल में कूद गई बाला। भीम बली को सोच रो सोच रो सोच रो, अरे सोच रो ठाड़ो बलधारी। भीम सोच रहा है, अरे तकू का देख रहे हैं, हमें माऊ देखो। अरे सोच रो ठाड़ो बलधारी, मेरे गैया हाथ से निकल आज मेरी अकल गई मारी। ए, क्या कहा? भीम सोच रहा है ना कोई बल की है सीमा, मेरे अंदर दस हजार हाथियों का बल है, बल की कोई सीमा भी नहीं है। लेकिन विचार कर रहा है ना कोई बल की है सीमा, ना कोई बल की है सीमा। और पीछे ते भरी छलांग ताल में कूद गयो। अरे ठाटुआ पाए हैं गाड़े। भीम ने क्या देखा ताल के अंदर? अरे ठाटुआ पाए हैं गाड़े, और देख नजर पसार महलमा सोने के ठारे। ओ देख नजर ताल के अंदर भीमसेन कूद गया। सुंदरी तो पहले ही चली गई ताल के अंदर। तो जब भीमसेन आगे की ओर गया, सोने के महल मिले हैं, महलों को देख रहा है, सोच रहा है कि ऐसे महल मैंने कभी नहीं देखे। आगे की ओर बढ़ गया, सामने से वही सुंदर स्त्री चली आ रही है, इधर से भीमसेन जा रहा है, दोनों का आमना सामना हो गया। ना तो कुछ भीम कहने की हिम्मत जुटा पा रहा है और ना ही वो सुंदर स्त्री भीम से कुछ कहने की हिम्मत जुटा पा रही। दोनों का मिलान हुआ। अब देखिए वो सुंदर स्त्री भीम के साथ क्या कर रही है, सुनेंगे मेरी बात।
क्या हो गया महाराज? जिकड़ी की उड़ान पेश करूंगा और जो जिकड़ी की जो उड़ान है, कलाकार वास्तव में आपको सुना रहे हैं अच्छी अच्छी बातें। ये उड़ान की तर्ज मैंने नौटंकी से चुनी है, वो बात की बात है, पहले उड़ान होगी। ये जिकड़ी की जो उड़ान है मैंने नौटंकी से तर्ज ली है, आप गौर करेंगे। और सुनो महाराज, कामिनी नाय बोली बेना, कामिनी नाय बोली बेना, ओ लजाएगे कजरा रे नैना, लजागे जाके कजरा रे नैना। भजन लाल जी देखो, बुजुर्ग बैठे हुए हैं, कहीं ये ये नहीं सोचे कि कहीं के कलाकार हमको पागल तो नहीं बना रहे हैं, लेकिन नौटंकी वाले इस तर्ज में एक चीज गाते हैं। अगर किसी ने नौटंकी का शौक रखा हो अपने जीवन में, तो नौटंकी वाले क्या गाते हैं वो मैं आपको सुना रहा हूं दो लाइन। मियां बात का झगड़ा बढ़ाने में मजा क्या है, मियां बे खाम खा शेर सोते को जगाने में मजा क्या है। आ, आ, अरे ध्यान धर सुन लियो श्रोता, क्या किया भीम के साथ? कोई मंत्र दियो मार। किसने? सुंदर स्त्री ने भीम के ऊपर मंत्र मार दिया। कोई मंत्र दियो मार भीम को बना दियो।
अगर समय होगा तो एक छोटा सा गीत गा देता हूं। बोल दूं? गीत और गाने में अंतर है। कलाकार कहते हैं कि एक गाना सुनो, मैं गाना नहीं गाऊंगा, मैं गीत गाऊंगा। और गीत भी मेरा उस समय का है जिस समय दशरथ अपने बाण को, जो शब्दभेदी बाण था, श्रवण कुमार के सीने में जब वो तीर लग जाता है जाकर के, सज्जना हाय राम हाय राम कहकर के श्रवण कुमार धरती पर सो गया। लेकिन विद्वानों, दशरथ ने सोचा कि मेरे बाण के द्वारा कोई जानवर नहीं बल्कि कोई मनुष्य मारा गया। तुरंत दशरथ जी पहुंच गए। श्रवण के सीने से रक्त निकल रहा है, अंधे माता पिता कावर में लटके हुए हैं। भजन लाल जी, श्रवण ने दशरथ को पहचान लिया और बोले, मामा ये तूने अच्छा नहीं किया, लेकिन मेरे जाने से पहले, क्योंकि मेरे प्राण निकलने को हैं, मेरे जाने से पहले तुझे एक काम करना होगा। भैया क्या बोल रहा है? बड़ी बेबसी है मामा जी, मगर क्या करूं मैं। घराना फिल्म से ये तर्ज ली गई है, बहुत प्यारी तर्ज है। खुशी का है मौका, मगर क्या करूं मैं, नहीं आज कोई मेरी खुशी का ठिकाना, मेरे आंसू सीख लो मुस्कुराना। श्रवण बोला, मामा ये तूने अच्छा नहीं किया मेरे साथ में, मुझ निर्दोष को तूने अपने बाण का शिकार बनाया है। और बोल रहा है, बड़ी बेबसी है मगर क्या करूं मैं, ये गम का फसाना किससे कहूं मैं, काबर में लटके मेरे पिता और माता, खत्म हो चला मेरा दुनिया से नाता, खत्म हो चला मेरा।
क्या श्रवण की आंखों से आंसू निकल रहे हैं और बोल रहा है, मामा अपने माता पिता को मैं भारतवर्ष की यात्रा करा रहा था, लेकिन वो तमन्ना मेरे दिल के अंदर रह गई। तमन्ना मेरी ये ए, तमन्ना मेरी ये मेरे दिल में रह गई। श्रवण ने जवाब दे दिया, ओ तमन्ना मेरी ये मेरे दिल में रह गई, मुझे जिंदगी धोखा अधबर में दे गई, मुझे जिंदगी धोखा। मालूम जो होता तो, अगर ऐसा मुझे पता होता, अरे मालूम जो होता तो नहीं घर से लाता, और खत्म हो चला मेरा दुनिया से नाता, खत्म हो चला मेरा। बोला एक काम तुझको करना पड़ेगा मामा, जो मेरे प्यासे माता पिता जिनको आंखों से कुछ दिखाई नहीं देता, उनको थोड़ा सा पानी ले जा करके पिला देना। जब ये बात श्रवण ने दशरथ जी से कही तो भजनलाल क्या हुआ भैया? सिवा अब निरंजन के, सिवा अब निरंजन के कुछ भी नहीं है, गोपाल कृष्णा सरवल मुख से कही है, गोपाल तृष्णा सरबल मुख से कही है। और अंतिम बात, कवि ने अपना नाम भी जोड़ दिया। सुना नाम राजेंद्र तो दौड़ा ही आता, खत्म हो चला मेरा दुनिया से नाता।